साथियों, आप सभी देश को सिर्फ एक मेडल नहीं, सिर्फ सेलिपरेट करने का गर्व करने का आउसरी देते ऐसा नहीं है, बलकि एक भारत स्रेश्ट भारत की भावना को आप और ससक्त करते हैं। आप खेलबे ही नहीं, बाकि सेक्टर में भी देश के युवाओं को बहतर करने के लिए प्रेरीद करते हैं। आप सभी देश को एक संकल्प, एक लक्ष के साथ जोडते हैं, जो हमारी आजादी की लड़ाए की भी बहुत बड़ी ताकत थी। मात्मा गांधी, नेताजी सुभास्चन दे बोच, मंगर पांडे, तात्या टोपे, लोकमाने तीलक, साधार भगत्सी, चंदर्चेक राजाप, अस्फागुल्लाखा, रामप्रथाज बिस्मल, अंगिनित सेनारी, अंगिनित क्रांती बीर, जीन की धारा हलक थी, लेकिन ल जश्मी बाई, जलकारी बाई, दुर्गा बावी, रानी चेनम्मा, रानी गाइडिन लियो और वेलू नचियार जैसी अंगिनित विरंगनाओं ने हर रूडी को तोड़ते हुए, आजाधी की लड़ाए लड़ी, बिर्सा मूंडा हो, अलूरी सिताराम राजू हो, गोवि गूरू हो, जैसे अनेक महान आजिवासे सेनानियों ने, सिर्फ और सिरफ अपने होसले, अपने जज़बे से इतनी ताकतवर सेना से टक्कर ली थी, डॉक्टर राजेंदे प्रशाद, पंडित नहरू, सरदार पतेल, बाबासाब अमेड कर, आचारी मिनोबा भावे, नान जैसे अनेक विभूतियों ने, आजाज भारत के सपनों को पूरा करने के लिए जीवन खपा दिया, आजाजी के लड़ाई से लेकर, आजाज भारत के नवनिर्मार में, जिस तरह से पूरे भारत ने एक जूठ होकर प्रयास किया, उसी भावना से आप भी मैदान में उतरत हैं, आप सभी का, राज, जीला, गाउं, भाशा, बले कोई भी हो, लेकिन आप भारत के मान, अभिबान के लिए, देश की प्रतिष्ठा के लिए, अपना सर्वस्रेश प्रदर्शन करते हैं, आपकी भी प्रिणा शक्ती तरंगा है, और तरंगे की ताकत क्या होती है, यह हमने कुछ समय पहले युक्रेन में देखा है, तिरंगा युद्धक्षेत्र से बहार निकलने में, भारतियों का ही नहीं, बलकि दूसरे देशों को लोगों को लिए भी सुरक्षा कवज बन गया था,